बीएसई लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग आज 8 फरवरी 2022 को हुई है और इस मीटिंग में बोनस इशू के साथ साथ क्वार्टर थ्री के फाइनेंशियल रिजल्ट को भी अप्रूव कर दिया गया है। तो चलिए हम लोग पहले इसके बोनस इशू के बारे में जानते हैं। इस बोनस इशू का रेशियो टू इस टू वन है। इसका मतलब अगर रिकॉर्ड डेट पर आपके पास एक शेयर है तो आपको कंपनी उस एक शेयर के बदले दो और बोनस शेयर देगी और आपके पास वो एक शेयर तीन शेयर हो जाएंगे। बोनस इशू के बाद कंपनी का शेयर का प्राइस उसी रेशियो में गिर जाता है जिस रेशियो में बोनस दिया जाता है। सपोज कीजिए एक्स बोनस होने से पहले इस कंपनी की क्लोजिंग प्राइस इक्कीस सौ रुपये प्रति इक्विटी शेयर है, तो एक्स बोनस होते ही इस कंपनी का शेयर का प्राइस इक्कीस सौ इंटू वन अपॉन थ्री हो जाएगा, तो सात सौ रुपये प्रति इक्विटी शेयर हो जाएगा। अभी कंपनी ने इस बोनस इशू की रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं की है। ये इस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर लाख में बताए गए हैं। क्वार्टर थ्री में इस कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन एक सौ बिरानवे करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में एक सौ अट्ठासी करोड़ था और प्रीवियस ईयर क्वार्टर थ्री में ये एक सौ बीस करोड़ था। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में ईयर ऑन ईयर साठ परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये दो परसेंट बढ़ा है। क्वार्टर थ्री में इस कंपनी का टोटल इनकम दो सौ अट्ठारह करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में दो सौ छब्बीस करोड़ के आसपास था और प्रीवियस ईयर क्वार्टर थ्री में ये एक सौ बासठ करोड़ था। ईयर ऑन ईयर इसमें पैंतीस परसेंट की बढ़त है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये तीन परसेंट गिरा है। क्वार्टर थ्री में इस कंपनी का profit before tax and exceptional item छियासठ करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में तिहत्तर करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये छब्बीस करोड़ था। तो ईयर ऑन ईयर इसमें एक सौ तिरपन परसेंट की बढ़त है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये दस परसेंट गिरा है। क्वार्टर थ्री में इस कंपनी का नेट प्रॉफिट अंठावन करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में लगभग तिरसठ करोड़ था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये इकतीस करोड़ था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर नेट प्रॉफिट में छियासी परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग सात परसेंट गिरा है। क्वार्टर थ्री में इस कंपनी का अर्निंग पर शेयर तेरह रुपये अड़तीस पैसा है, जो प्रीवियस क्वार्टर में चौदह रुपये बाईस पैसा था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये छः रुपये छियासी पैसा था। क्वार्टर थ्री में इस कंपनी के पैट का मार्जिन सत्ताईस परसेंट के आसपास है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये सत्ताईस पॉइंट नाइन परसेंट था, मतलब अट्ठाईस परसेंट था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर थ्री में ये उन्नीस परसेंट था। तो आप देखिए पैट के मार्जिन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो बढ़त है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें एक परसेंट की गिरावट है।
तो आपने देख लिया इस कंपनी का revenue from operation year on year basis पर बढ़ा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी बढ़ा है, लेकिन इस कंपनी का total revenue year on year basis पर तो बढ़ा है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर उसमें गिरावट है। और इस कंपनी के पैट और ईपीएस में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो अच्छी खासी बढ़त है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर गिरा है। उसी तरह इस कंपनी का मार्जिन भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो बढ़ा है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें गिरावट है। तो मेरे हिसाब से इस कंपनी का रिजल्ट ठीक ठाक ही है। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अपने फैमिली मेम्बर और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। धन्यवाद।